को अंतबान साथियो स्याने केंदे कुदर तक गे किस दा जोर नहीं चलदा पिशले दिनी पंजाव दे विच बहुत पारी बेमौसमी बरसात होई गड़े मरी होई तेज हवावां ते वाब रोड़े चले उदे नाड खड़ियां हो यहां फसलां दा नुकसान हो गया खासत आप जाके देखके आया नियाल सिंग वड़ा दे पिंडा चे पत्तो हीरा सिंग खाई मैं किसानानों मिलके आया मिजदूरानों मिलके आया मैं मुकसर दे डबबली टाब त्यारद वड़ा दे पिंडाने किसानानों मिलके आया आप खेता दे विच जाके देखके आया कि ब जाला यह पट्याली दालाग गया जित्थी में गया आप देखे आखी के बहुत पारी निकसान होए खासता औरते कानका दा पक्कियां जड़ियां कानकाने वो बिल्कुल बिष कियां डिक पीयां मैं लोकाना गालबाद कीती ते लोकाने विल्कुल ए सामने सानुद खाता कि प्रवंदन होंदा है उदे वेच बहुत सारा पैसा होंदा सरकारां को है तो फंडान कोई कमी नहीं मैं अपने सारे अफसरां दी हंगामी मीटिंग बुलाई ते मैं उन्हें तो पुछिया कि पुराणे तरीके किड़े ने जड़ी मौफजा देन दे वो मैं देखे असी उसारे बदलते सब्सक्तों पहले ता ज़िए पुराने तरीक के मतावग बद तो बद नग्सान workshops दा 12.000 यूर्प देखे नधा सी अलान कीता है आना सि, मिलता थी, कई बरीतां जखमाते नमक छिड़का है आना थी 111 रू? म्हा तबी पता है, के निचर वाद तक के कहा कह थी सो असी अलान कीता है 75% 200% दिविच जिनना भी फसला दा नक्सान होया है उच 15,000 रपया एक एक करदा जने के 25% असी वादा करता है उ मिलूगा ते 33% तो 75% ता कि जिड़ा पहला चरंजा साउसी ओहना सी बदा के 25% बदा के 8750 पी ये करता है ते जिड़ा पहला छबी तो 33 उं अनक्सान हो गया तो उन्हों भी मुआबजा मिलना चाहिए और मुआबजा कि में मिलूगा किनों मिलूगा इसी पारदर्शी कर लगए असी प्रशाशन नों होकम देता है सारे डीसीज नों होकम देता है कि जदो भी गरदारी करनी है और गरदारी एक हफते दे बिच है कि गरदारी नों पर सब्सक्राइब कि अनौसमेंट होगी गरदार साब सारा पिंड अपने खेट दिखा दे के थे थे नुक्सान होया ओही लिखा जावे तो शाम नू जो जो गरदारी दे बिच लिखे हाया ओह सारा पढ के सनाया जावे तिथले लोगकां देसायन नंबर दो ते कई बड़ी की हुंद है कि मैं जमीन ठेके ते लई फसलाना नकसान हो गया गड़े पह गये जब मी पह गया तहां आम तोरते सरकारां जो जे फारम लेके जहां जिदे ना ते रिष्ट्री है उनना दे खाते हैं जो पैसे पाते हैं परसी उन्हें तरीका बदल गया पिंड़ा दे जाके सारे पिंड्णों पता हों दागे की ने की दि ए फेके ते तेह नो मिल ने जहां हिंगे जिड़ा वेले ढूस जमीन खेती कर रहें हिवली पैसे देंद तरीका विल्कुल पारदर्शी हो गया है तानेड़ करा दे नुक्षान होए ने उनने पैसे दें कारपा दें लिए थे नाल-णाल दैहारी मजदूर जीड़े ने उननने भी नुक्सान हो चलोनी सी ओवी ता फिर नकसान हो गया ना सोसी उन्हानों भी इस नकसान दे बेच जड़ा ओगिनांगे तो उन्हानों भी जड़ा इदा मौवज़े देता जाओगा सो मैं एही करना चाहूंगा के होसला रखो मिन्नूं पता लग्या कालिक पिंडचों के चार-पांज कार एहोजे ने पिंडच जिनन दा सारा जा सारा जिड़ा फसलदा नकसान हो गया हंड़र प्रसेंट तो तेन्चार दिना तो किसान जीड़े ने करोंबार नी निकले सो मैं उन्हेंनों कहना चाहूंगा होसला रखो उद्रत दिमार्य पर कोई गयाल नहीं सरकार तो अडिनार असी अन्दा तेन्वं उदास अन्दा तेन्वं अज़िए अख्वाच नहीं देख सकते अंदा तक खुश होगा तक देश खुश होगा ते इस नीन भी फसला पता नहीं किनी किनी दूर जाके सुटते ते उस ब्रोडे ने फाजल का जिलेज खास तो रहते ते पठे पशुवां दा जिड़ा पशुवां दे शेड़ पाए हुए सी वह नुक्सान नहीं कहने सारा नुक्सान जिड़ा है सरकार चल दोगी क्योंकि तो आप डेटेक्स दे साथ दे जखम दे मल्लम लामांगे और बड़ी जलती तो आटे जड़े खाते हैं दे विच्चे पैसे जड़े ने वह पहुंच जानगे पारदर्शी तरीके नड़ पैसे देवी सरकार ताकि कोई भी किसान जिड़ा ए ना महसूस करे कि नुक्सान मेरा जालो है ऐसी ओदा तरीके ने लोग नोग कहां दे सामने होनी चाहिए दिया ते लोग कहनो पढ़के संब्सक्राइब करता गरदारी चाहा लिखे याशी ने अन्या प्रेजेंट दा ते लोग कहां तो साइन कराऊ मोत बार बंदिया तो उसे मताबत याशी मौ आब जात वनू जारी करता है ब झाल झाल झाल